प्रेज दे लॉड अलेलूइए ़्यारे भायर बेनों, कितने धन्य है हम, कितने अश्रिशित है क्योंकि हमारे ये नश्वर शरीर में ये जो जबान है जो मिट्टी में मिलने वाला है इस जबान से खुदा का जिन्दा और अनश्वर आधी अनाधी वच्चन को बोलने का लेने का मौका आपको और मेरे को मिल रहा है हमारे साथ जुड़ी है क्योंकि इस वक्त हम वच्चन के साथ प्रार्थना करने वाले हैं कई साल पहले बोले तो कोरोना के बीच में हम लोग प्रार्थना कर रहे थे यह वच्चन मेरे मन में आया फिलिप्यों का पत्र उसका ध्या 4 पसंग्या 6 letter to the philippians chapter 4 verse 6 philippians 4 6 इसमें यह लिखा है किसी बात की चिंदा ना करे repeat करना चाहता हूँ किसी बात की चिंदा ना करे एक दूसरे को बतावी सकते हैं किसी बात की चिंदा ना करे worry about nothing फिर क्या करना है हर जरूरत में प्रार्थ ना करे हर जरूरत में क्या करे प्रार्थ ना करे किसी बात की चिंदा ना करे हर जरूरत में प्रार्थ ना करे विन्य तद्धा धन्यवाद के साथ ईश्वर के सामने अपने निवेदन प्रसुत करे प्रार्थ ना करने का तरीका भी प्रभु ने इसमें बता दिया प्रभु ने मेरे को बता है जो मसाला संबार में डालता है वो मीट में नहीं डालता है आपको पता है किसी तरह प्रार्थना प्रार्थना होने के लिए अविश्शिक चीजें होते हैं वो है विनमरता दूसरा है धन्यवाद के भाव बिनमर्ता के साथ और धन्यवाद के साथ आपकी अपनी निवेदन प्रभु के सामने रखो यूगी सुनी जाएंगे ग्यारंटी है ग्यारंटी हाललुया और हिश्वर की शांधी बचण में लिखा and most powerful word of God in the Bible हाँ प्यारे भाइर बेरो ये वचन आपको आज चुटकारा देगा इसमें इतनी शक्ती है जितनी भी चिंता हैं आपके मन में यूही जो सूरज के रोशनी के समने कोहरा जैसे गायब हो जाते हैं आपकी जीवन से गायब हो जाएंगे कोई शक है तो एक बार इस्तेमाल करके देखो जैसे कुछ अडियोडेसमें बोलते हैं न इस्तेमाल करके देखो जी वचन को यूज करो आपने जिंदिगी में वचन आपके जीवन को बदल कर रखेगा सब बोले हालेलुईया आमेन किसी बात की चिंदा ना करे हर जरूरत में प्राथ ना करे किसी बात की चिंदा ना करे विन्यत अधा धन्यवाद के साथ इश्वर के सामने अपने निवेदन प्रस्तुत करे विन्यत अधा धन्यवाद के साथ इश्वर के सामने अपने निवेदन प्रस्तुत करे और इश्वर की शांदी जो हमारे समझ से परे है आके हे दै और विचारों को इसामसी में सुरक्षित रखेगी आपके हे दै और विचारों को इसामसी में सुरक्षित रखेगी हालिलूया ये निच्छिंद रहो ये वचन आज आज आपके जीवन में पूरा होगा भूले आमेन दायना आत उठाके बूलिए है प्रभी येश्व आज ये वचन तेरे जीवन में पूरा हो जाए किसी वकत पूरा हो जाए आमेन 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 आये प्रार्थना करें तालिव जाकर कुछी के साथ हानद के साथ इस वचन को हम गाएं और इस वचन के साथ प्रार्थना करें तालिव जाकर किसी बात की जिंदा ना करें किसी बात की चिंदा ना करे हर जरूरत में प्रार्थ ना करे विने तथा धन्यवाद की साथ इश्वर के सामने अपने निवेदन प्रस्थुत करे किसी बात की चिंदा ना करे हर जरूरत में प्रार्थ ना करे किसी बात की चिंदा ना करे किसी बात की चिंदा ना करे और इश्वर की शांती जो हमारी समझ से परे है और इश्वर की शांती जो हमारी समझ से परे है किसी बात की चिंदा ना करे हर जरूरत में प्राथ ना करे किसी बात की चिंदा ना करे किसी बात की चिंदा ना करे बस दाहे ना हातों पर उठाकर मेरे साथ भोलिए है प्रभु येश्व है प्रभु येश्व है प्रभु येश्व आपका ये वच्चन मेरे जीवन में इसी वक्त पूरा हो जाए आमेन अमेन अमेन अमेन